लाखों रुपए की दवाइयाँ फेल हैं इसके आगे। धरती का अमृत है ये चमत्कारी औषधि। यदि आपको कहीं मिल जाए तो इसको भूल कर भी छोड़ना मत। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी चमत्कारी औषधि, एक ऐसे चमत्कारी पौधे के बारे में बताऊंगा। दोस्तों यदि आप इस पौधे के पत्तों का सेवन, सिर्फ एक पत्ते का हर रोज सेवन हमारे द्वारा बताई गई विधि से करेंगे तो दोस्तों आप दो सौ इक्यावन साल तक जियोगे। दोस्तों बीमारियां आपके शरीर के आसपास भी नहीं आएंगी। जो भी व्यक्ति इस पत्ते को चूस कर खाएगा वो सांड की तरह ताकतवर और फौलादी शरीर का मालिक बन जाएगा। उसके शरीर की इम्यून पावर, इम्यूनिटी मजबूत हो जाएगी। और दोस्तों यदि आपके शरीर की इम्यूनिटी मजबूत है, आपका वात पित्त और कफ बैलेंस है, आपके शरीर में किसी भी तरीके की कोई भी विटामिन और मिनरल की कमी नहीं है, तब आपको कोई भी बीमारी नहीं लगेगी। और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं जिस पौधे की, जिस पत्ते की आपसे बात करूंगा, आपकी इन सभी समस्याओं को वो समाधान करेगा और जिससे कि आप फिर दो सौ इक्यावन साल तक निरोगी जीवन जियोगे, बीमारियां आपके आसपास भी नहीं आएंगी। दोस्तों ये पौधा चमत्कारी औषधीय पौधा है जिसमें विटामिन और खनिज प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। सभी रोगों को दूर करता है। हमारे शरीर की शारीरिक शक्ति को बढ़ाने वाले गुण भी इस पौधे के अंदर मौजूद हैं, क्योंकि इससे ज़्यादा उपयोगी औषधीय पौधा मनुष्य जाति के लिए आज के समय में इस धरती पर कोई दूसरा नहीं है। और दोस्तों ये पौधा भी आपको कहीं बाहर से लेकर आने की ज़रूरत नहीं है, ये पौधा आपको अपने घर में ही मिल जाएगा। और अपने घर के इस पौधे का आपने सिर्फ एक पत्ते का हमारे द्वारा बताए गए विधि से सेवन करना है। दोस्तों हम बात कर रहे हैं तुलसी के पौधे की, तुलसी के पत्तों की। दोस्तों तुलसी का जितना धार्मिक रूप से महत्व है, उतना ही दोस्तों इसका महत्व औषधीय रूप से भी है। दोस्तों तभी तो आयुर्वेद के हर लेख में इस पौधे के फायदों के बारे में पता चल जाता है कि ये पौधा कितना चमत्कारी है। चरक संहिता में भी इसके गुणों का वर्णन है कि ये तुलसी का पौधा हमारे शरीर के लिए वरदान है। तो चलिए आपको बताते हैं कि ये हमारे शरीर के लिए फायदेमंद है कैसे। दोस्तों यदि आपको तनाव रहता है तब आपको इसके एक पत्ते का सेवन करना चाहिए और यदि आप ऐसा करेंगे तब आपका स्ट्रेस छूमंतर की तरह गायब हो जाएगा, क्योंकि तुलसी के पत्ते में हमारे शरीर में कार्टिसोल हार्मोन की मात्रा को कंट्रोल करने के गुण होते हैं, जो एक तरह का स्ट्रेस हार्मोन है। दोस्तों, तुलसी का पत्ते का यदि आप सेवन करेंगे तो इससे आपके शरीर का इम्यून सिस्टम मजबूत होगा, क्योंकि इसके अंदर इम्यूनोमॉड्यूलेटरी गुण होते हैं जो आपके इम्यून सिस्टम की कार्य प्रणाली को बेहतर करने में आपकी मदद करते हैं, जिससे कि सर्दी, जुकाम, बुखार जैसी बीमारियां आपको बहुत कम घेरती हैं यदि आपकी इम्यून पावर हाई हो। दोस्तों, यदि आप भी अपने वजन को कम करना चाहते हैं तब भी आपको इस तुलसी के पत्तों का सेवन करना चाहिए। यदि आप तुलसी के पत्तों का सेवन करेंगे तो आपके शरीर पर जहां पर भी एक्स्ट्रा चर्बी है वो पिघल जाएगी, लेकिन आपने तुलसी के पत्तों का सेवन हमारे द्वारा बताई गई विधि से ही करना है। मुंह के स्वास्थ्य के लिए भी तुलसी के पत्ते बेहद चमत्कारी हैं। इससे आपका मुंह से बदबू नहीं आती, पायरिया की समस्या, मसूड़ों से जुड़ी समस्याएं दूर रहती हैं। आंखों के लिए भी तुलसी का पत्ता चमत्कारी है। दोस्तों, आंखों की एक बीमारी होती है कंजक्टिवाइटिस, इससे पीड़ित लोगों के लिए तुलसी के पत्ते का सेवन बेहद अधिक चमत्कारी है। वैसे यदि आप तुलसी के पत्तों का सेवन करेंगे तो इससे आपकी आंखों की रोशनी भी बढ़ती है। सिर दर्द से छुटकारा दिलाता है तुलसी का पत्ता। दोस्तों, हृदय रोगों के लिए भी चमत्कारी है तुलसी का पत्ता। दोस्तों, जब बात आई तुलसी की तो ये आपके हृदय को भी स्वस्थ बनाती है। तुलसी में कार्डियो प्रोटेक्टिव गुण पाए जाते हैं। इन गुणों के कारण ही तुलसी हमारे दिल को स्वस्थ रखने में फायदेमंद है। और यदि स्ट्रेस के कारण हमारे दिल पर किसी तरह का असर पड़ता है तो उससे भी तुलसी हमें बचाती है, गले की खराश को दूर करती है। डायबिटीज के मरीजों के लिए भी तुलसी एक चमत्कारी दवा है। दोस्तों, यदि आपसे कोई व्यक्ति डायबिटीज की दवा पूछे तो आप उसको तुरंत बता दीजिए कि आप तुलसी के पत्तों का सेवन कीजिए, क्योंकि इसमें मौजूद एंटी डायबिटिक गुण के कारण रोज तुलसी का पानी पीने से शुगर को कंट्रोल में किया जा सकता है। इसके अलावा तुलसी में हाइपोग्लाइसेमिक गुण भी होते हैं। इनके कारण शरीर में ब्लड शुगर को यह कंट्रोल में रखती है। दोस्तों, यदि आपको पेट की कोई बीमारी है, पेट का पाचन आपका कमजोर है, कब्ज, गैस और एसिडिटी की समस्या है, तब भी आपको दोस्तों तुलसी के पानी का सेवन करना चाहिए। इसके लिए आपको एक गिलास पानी में तुलसी के पत्तों को उबालना चाहिए और उस पानी का सेवन करना चाहिए और फिर देखिए आपके पेट के रोग कैसे छूमंतर की तरह गायब हो जाएंगे। दोस्तों, आपके लीवर के लिए भी तुलसी एक चमत्कारी दवा है, क्योंकि तुलसी में हेपेटोप्रोटेक्टिव गुण पाए जाते हैं। हेपेटोप्रोटेक्टिव गुण के चलते लीवर को नुकसान होने से बचाया जा सकता है। इसलिए यदि आपको भी लीवर की कोई समस्या है तब आपको तुलसी का सेवन करना चाहिए। सूजन की समस्या को दूर करने के लिए आप तुलसी का सेवन कर सकते हैं। यदि आपके खून की नसों में ब्लॉकेज की समस्या है या शरीर की किसी भी नस में ब्लॉकेज है, आपका कोलेस्ट्रॉल हाई रहता है, आपका शरीर का खून गाढ़ा है, आप खून को साफ करना चाहते हैं जिससे कि आपके चेहरे पर भी नया ग्लो आए, तो दोस्तों आपको तुलसी के पत्तों का सेवन करना चाहिए। इसके लिए आपको तुलसी के पत्तों को ऐसे ही चबाकर खा सकते हैं या तुलसी को पानी में उबालकर उसका सेवन कर सकते हैं। इससे आपका खून गाढ़ा होने की समस्या दूर होगी, शरीर में खून का प्रवाह प्रॉपर होगा और जिससे कि आपको कोई भी नसों की ब्लॉकेज नहीं होगी, आपका कोलेस्ट्रॉल दूर होगा और आपको हार्ट अटैक और हार्ट स्ट्रोक का खतरा कम रहेगा। आपकी त्वचा के लिए भी ये चमत्कारी है। झड़ते बालों के लिए भी तुलसी एक वरदान है। यदि आप झड़ते बालों का इलाज करना चाहते हैं तब भी आपको तुलसी के पत्ते को पानी में उबालना चाहिए, उस पानी का सेवन भी करना चाहिए और उस पानी से अपने सिर के बालों को भी धोना चाहिए। इससे आपकी यह समस्याएं दूर हो जाएंगी। तो देखा दोस्तों कैसे ये तुलसी का पत्ता आपके सिर से लेकर पैर तक की हर बीमारी का इलाज करता है, आपको हर बीमारी से बचा कर रखता है। और आपने क्या करना है, इसके एक से दो पत्तों को हर रोज चबाकर खाना है। और वो कैसे चबाकर खाना है, ये काम आपको सुबह खाली पेट करना है। सबसे पहले आप एक गिलास पानी पीजिए और व्यायाम कर कर आइए उसके बाद, और व्यायाम करने के बाद आप एक से दो पत्ता तुलसी का लेकर उसको अच्छी तरह से धोकर साफ कर लीजिए और उसको चबाकर खा लीजिए और ऊपर से एक गिलास पानी पी लीजिए। ये तो हो गई सिंपल तरीके से। और यदि आप और भी अधिक फ़ायदा चाहते हैं तब आप उन दो पत्तों को, एक से दो पत्तों को पानी में उबाल कर सेवन कीजिए। यदि आपको कोई गंभीर बीमारी है, आपको चमत्कारी फायदे दिखाई देंगे, आपका पूरा शरीर निरोगी बन जाएगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे का आज से ही प्रयोग शुरू कर दीजिए और अपने शरीर को निरोगी बना दीजिए। दोस्तों अब समझ में आए ना कि हमारे हर घर के आंगन में तुलसी का पौधा क्यों होता है। तुलसी का पौधा हमारे शरीर को निरोगी बनाने के लिए होता है। तभी तो कहा जाता है जिस घर में तुलसी का पौधा होता है ना, वहाँ आसपास बीमारियां भी नहीं आती। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपनाइए और अपने शरीर को निरोगी बना दीजिए। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ SUBSCRIBE कर दीजिए और इस वीडियो को भी अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए यदि आपको पसंद आए। धन्यवाद दोस्तों।